स्टार्ट। अध्यक्ष महोदय, आज की चर्चा में आपके सामने जो विषय आएंगे, जहां तक मैं समझता हूं वह हर प्रांत के साधारण से साधारण नागरिकों से संबंध रखता है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण चर्चा का विषय है। इसको केवल वोट या नोट का सवाल नहीं कहा जा सकता है। इसकी वास्तविक स्थिति सामने रखकर सोचना पड़ेगा। आज की बढ़ती हुई महंगाई जो कि दिन पर दिन हमें दबाए जा रही है, उसका मुकाबला हम किस तरह करेंगे। विरोधियों ने बहुत सी बातें कही हैं, लेकिन ऐसा कोई ठोस रास्ता हमारे सामने नहीं रखा जिसके करने से हम अपने आप को उभार सकें। मैं इस बात को मंजूर करता हूं और शासन भी मंजूर करता है कि आज अनाज के अंदर जो कीमतों का बढ़ावा हुआ है, मैं आज देखता हूं कि गेहूं, ज्वार, मक्का में नब्बे प्रतिशत तक का भाव बढ़ा हुआ है। इसी तरह से वनस्पति तेल के मामले में भी यही स्थिति बनी हुई है। इस साल हमारे इलाके में केवल मूंगफली पैदा होने से वनस्पति तेल के भावों में बीस प्रतिशत की ही बढ़ोतरी हुई है। डालडा वनस्पति के जिस भाव की हम अपेक्षा कर रहे थे वह भी केवल चालीस फीसदी के करीब बढ़ गया है और महंगाई मुंह बाए हमारी ओर खड़ी हुई है। हमने हरित क्रांति का नारा दिया था, उससे मसला हल नहीं होने वाला जब तक कि सिंचाई का प्रतिशत बढ़कर ऊपर ना चला जाए, वह भी सीमित रह जाएगा। अध्यक्ष महोदय, मैं जानता हूं कि आज हमारे यहाँ जब हम महंगाई की बात करते हैं तो उसके लिए हमें आसपास के प्रांतों से सहयोग लेना चाहिए, लेकिन हमारी पड़ोसी सरकार राज्यों से कोई सहयोग नहीं ले रही है। जब राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र में भुखमरी पड़ी थी, उस समय शासन यहाँ से वहाँ माल भेज रहा था। वहाँ पर एक किलो चावल की कीमत पाँच रुपए चल रही थी और आप यहाँ के काश्तकार से उसी माल को एक रुपए किलो में लेना चाहते थे। इससे मुनाफे की प्रवृत्ति को प्रोत्साहन मिलता है कि वहाँ माल पहुंचाकर ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमा लिया जाए। हमें आज देखने पर मालूम होता है कि हमारे किसानों के सामने आवश्यक सामान की बहुत कमी है, जिससे वह लक्ष्य प्राप्त नहीं कर पाते हैं। इसलिए यह सवाल पैदा होता है, आज शासन की डबल नीति है। एक ओर शासन वस्तुओं पर नियंत्रण रख रहा है और दूसरी तरफ खुले बाजार में भी माल रख रहा है। यह सब चीज़ें कालाबाजारी का कारण होती हैं और इससे महंगाई को प्रोत्साहन मिलता है। शासन ने जिन चीज़ों पर नियंत्रण किया था वह चीज़ उपभोक्ताओं तक पहुंचाई जाए तो मालूम होता है कि वह भी नहीं पहुंची। हम इस प्रकार की डबल पॉलिसी से आगे नहीं बढ़ सकते हैं। माननीय अध्यक्ष महोदय, माननीय विरोधी दल के नेता की ओर से महंगाई के बारे में जो प्रस्ताव लाया गया है वह शासन की नीति के अनुकूल नहीं है, इसलिए कि सरकार और सदन ने कभी ऐसा कानून नहीं बनाया है।
जिससे राज्य में महँगाई बढ़े या संकट बढ़े या अकाल पड़े या सूखा पड़े। सरकार की तरफ से जो भी कानून बनाया जाते हैं, वह देश और राज्य की जनता के हित को ध्यान में रखकर बनाए जाते हैं। उसी के अंतर्गत हमारी विधानसभा ने ऐसा कानून नहीं बनाया है जिससे कि महँगाई बढ़े। हमारे मुख्यमंत्री जी और मंत्री जी सदैव इस प्रयास में लगे रहते हैं कि राज्य की जनता सुखी हो, खाद्य समस्या का निराकरण हो और उसे किसी प्रकार की परेशानियों का सामना ना करना पड़े। यहाँ पर मैं समझता हूँ कि महँगाई के बारे में चर्चा करना उचित नहीं होगा, क्योंकि बढ़ती हुई महँगाई और अभाव की स्थिति राज्य स्तरीय समस्या नहीं है, बल्कि यह एक राष्ट्रीय समस्या है। मैं इस संबंध में सदन के सदस्य, समस्त विधायक और राज्य मंत्रिमंडल से आग्रह करना चाहूँगा कि जहाँ तक हो सके वहाँ तक इस समस्या का सामना करते हुए शीघ्र निराकरण किया जाना चाहिए। लोकप्रिय मुख्यमंत्री जी ने राज्य के जिन जिन जिलों में अकाल और सूखा पड़ा था, वहाँ वहाँ के लिए रोजगार और राहत देने के लिए आदेश प्रसारित कर दिए हैं। हमारे राज्य में सामान्य से अधिक वर्षा होने से बाढ़ के हालात बने, जिसके कारण किसानों को काफ़ी हानि का सामना करना पड़ा। जिन किसानों की फसल बाढ़ आने, अकाल पड़ने, सूखा पड़ने और ओले पड़ने के कारण क्षति हुई, नुकसान हुआ था, मुख्यमंत्री जी ने वहाँ वहाँ के लिए मुख्यमंत्री सहायता कोष से सहायता करने का विचार किया। माननीय अध्यक्ष महोदय, इसके उपरांत महँगाई बढ़ने का कारण यह होता है कि लोगों की क्रय क्षमता और उपभोक्ता की संख्या विशेष बढ़ जाती है तो महँगाई अपने आप बढ़ने लगती है।
इसीलिए हमारे इतने विशाल समुदाय में महंगाई बढ़ने का कोई विशेष महत्व नहीं होता, क्योंकि महंगाई बढ़ाना शासन की नीति में सम्मिलित नहीं किया गया है। स्टॉप।